गुद मूरिंग दोस्तों, आर्टिकल 176, स्पेशल एड्रेस बाई दा गवर्नर, ये आर्टिकल किस के बारे में है, विशेश अभिवादन के बारे में किसका गवर्नर साब का, ठीक है, वो एड्रेस करेंगे, क्या बोला गया है आर्टिकल में, थोरी पार्ट में हम देख ल क्या बोला गया पहले इसपॉइंट में, तो इस में बोला गया किं गवर्नर के लिए जरूरी है, जब भी new election होगा उसके बाद governor बाद्ध है सधन में जाने के लिए ठीक है और सधन को संबोधन करेगा ठीक है पर किसी state में एक house है किसी में दो है किसी में legislative assembly है किसी में legislative council है तो मैंने यह सब आपको बताय हुआ है पहले articles में कि कितने state में दो houses हैं किसमें एक है ठीक है तो अगर इसमें दो houses हैं तो दोनों को एक साथ बुला के उनको address करेगा और एक है तो एक को करेगा ठीक है election के बाद उसके बाद provision shall be made by the rules regulating the procedure of the house or either houses for the allotment of time for discussion of the matters referred to in such address second जो close है वो क्या कहता है देखो speaker जो हमारे governor साहब है वो बुलाएंगे तो किसी matter पर discussion होगा न भई संबोधन करेंगे सदन को तो बताएंगे किसली बुलाएंगे ठीक है जो भी नीतिया होंगी ठीक है उन पर कैसे काम करना जो नई सरकार आई है तो उन चीज़ पर उलेख करेंगे ठीक है नीतियों का उलेखन करेंगे वो चीज़ है यहां पर तो मतलब ऐसा है कि governor साहब जो election के बाद जो पहली meeting होगी मतलब पहली meeting कहलो या session कहलो उसमें दोनों houses को बुलाएंगे जिसमें एक houses यह देवा एक को या दो houses हैं दोनों को ठीक है तो उन दोनों को संबोधन करेंगे और जो भी नीतिया होंगी उनका लेखन होगा तो यह हमारा article था 176 इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं बस यही बत address करेंगे तो कौन से आर्टिकल में deal करता है तो यह सब कुछिन बन सकते हैं ठीक है thank you for watching this video